नमस्कार दोस्तों। अभी सबसे ज्यादा जो मन में आ, शंका है कि Negative Marking में क्या करेंगे, कैसे करेंगे, क्या स्ट्रेटजी अपनाएँगे, कैसा पेपर आएगा, ये भी एक प्रश्न है Negative Marking का। तो इसके लिए मैंने बहुत सरल तरीके से दो काम करे आपके लिए। पहले तो मैंने एक ऐसा पेपर अभी खोल लिया जो बिल्कुल अभी हुआ है, जो सेम पैटर्न पे Negative Marking पर हुआ है। यहाँ पर आपको दिख रहा है कंप्यूटर प्रोग्राम परीक्षा 2021 ये हो चुकी है, इसका ये पेपर है सामने स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहा होगा, ठीक है। यानी इसमें साफ है कि इसका और इसका सिलेबस जो है वो असिस्टेंट registrar का एक ही है। यहाँ भी 150 नंबर का जो है वो अगर कहा जाए टोटल जो है वो जनरल स्टडी है, 300 नंबर का कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है। असिस्टेंट registrar में यही के ही सब कुछ है, बस 300 नंबर का विश्वविद्यालय शिक्षा और प्रशासन आ गया, कुल डेढ़ सौ, मतलब डेढ़ सौ क्वेश्चन यहाँ पर आ गए। सेम यहाँ लिखा हुआ है कि आपको दोनों सेक्शंस में 40% जो है वो क्वालिफाइंग मार्क्स लाना है। दोनों में लिखा है प्रश्न पत्र के दो भाग होंगे, सामान्य अध्ययन, ठीक है, उसमें भी 40% लाना है, और दूसरे 40% का मतलब है कि आपको जो पहला पेपर है उसमें 20 क्वेश्चन सही होना चाहिए, ठीक है, यानी 20 क्वेश्चन आपके जो है वो सही होना चाहिए फर्स्ट पेपर में, और जो सेकंड पेपर है उसमें आपके 40 क्वेश्चन जो है वो सही होना चाहिए। और गलत और सही का हिसाब लगेगा इस थ्री आर डब्ल्यू फार्मूले से। थ्री आर का मतलब है थ्री इंटू आर, आर मतलब मान के चलिए आपने बीस ही क्वेश्चन अटेंड किए, सपोज मान के चलिए, या सपोज ऐसे समझ लीजिए कि आपने 25 क्वेश्चन जो है वो किए सही, और आपने जो है वो अगर कहा जाए 10 क्वेश्चन किए हैं गलत, तो हर एक गलत क्वेश्चन पे एक नंबर कटना है आपका, ठीक है। तो ये रॉन्ग में अगर कहा जाए ये हो गया 10 क्वेश्चन का, 25 थ्री हो गए आपके 75 माइनस 10 बचे 65, ठीक है। अब लाना कितने थे आपको, क्योंकि 20 नंबर लाना था, हर क्वेश्चन 3 नंबर का है, तो लाना थे आपको 20 इंटू थ्री यानी 60 नंबर लाना थे, ठीक है। ये साफ सुथरी सी बात है, लेकिन आए कितने, ठीक है, यहाँ पर आपके ये 75 में से 10 गए तो 65। अब अगर मान के चलिए ये क्वेश्चन आपके गलत वाले 15 हो जाते या 16 गलत हो जाते तो आप डिस्क्वालीफाई हो सकते थे। तो इन बातों के ऊपर हम बात करेंगे कि क्या रणनीति हो, कैसे हो। पहले तो सभी लोग दो तीन बातें समझ लीजिएगा कि पेपर दिखेगा कैसा या आएगा कैसा। तो जैसे यहाँ पर जो मैंने अभी आपको सिलेबस खोला कंप्यूटर प्रोग्रामर, ऑलमोस्ट आपने सबने ये पेपर देखा ही होगा। ये पेपर है, इसमें शुरू में जो 50 क्वेश्चन है, यहाँ से नीचे मैं स्क्रॉल करते हुए जा रहा हूँ, ये 50 क्वेश्चन यहाँ से जो है वो खत्म हुए यहाँ पर, और ये पेपर 1 खत्म। इनमें से आपको 20 क्वेश्चन करेक्ट करना है। फिर यहाँ से सीधे आ गया खंड बा, कंप्यूटर विज्ञान एवं सूचना प्रौद्योगिकी, आपके वाले में लिखा होगा विश्वविद्यालय प्रशासन, यहाँ पर इस जगह पर ये, और ऐसा ही पेपर आपको जो है वो रहेगा अगले 100 क्वेश्चन का, यानी ऐसा ही क्वेश्चन मिलेगा आपको जिसको आपको करना है पूरा 3 घंटे के अंदर, ये आप समझ ही गए होंगे। अब प्रश्न ये है कि चूँकि माइनस मार्किंग है तो क्या रणनीति हो, कैसे काम करें।
तो अब चूँकि हमारे पास विश्वविद्यालय प्रशासन वाला पेपर तो अभी है नहीं 2018 का ऑलरेडी हम सॉल्व कर चुके हैं पहले तो उसके ऊपर बात करने से कोई मतलब नहीं तो हम एक फ़र्स्ट पेपर की अप्रोच से समझ सकते हैं इसको। तो यहाँ दिख रहा है कि फ़र्स्ट पेपर ये कंप्यूटर वाला और इसका दोनों का syllabus almost hundred and one percent same है, उसमें एक भी इधर उधर नहीं। जैसे कि ये सहायक कुल सचिव का सिलेबस है, ये आपको दिख रहा होगा यूनिट वन, ये कंप्यूटर प्रोग्रामर वाला जो है वो इसका सिलेबस है, यहाँ पर ये यूनिट वन देखिए कुछ भी इधर उधर नहीं है। ये मध्य प्रदेश के भूगोल में ये टॉपिक आ गया, यहाँ ये मध्य प्रदेश के भूगोल में ये टॉपिक आ गया, ऐसे यूनिट थ्री, यहाँ भी ये यूनिट थ्री, इस प्रकार, और ये यूनिट फाइव, यहाँ पर भी यूनिट फाइव। इस प्रकार हमें ये बात तो साफ समझ पड़ गई कि फ़र्स्ट पेपर ऑलमोस्ट ये जो पेपर है कंप्यूटर प्रोग्रामर इसी नेचर का आएगा, जैसा ये पेपर दिख रहा है वैसा के वैसा ही पेपर हमको जो है वो आना है और इस पेपर को जो है वो हमें करना है। अब एक तो ये है कि अपने दिमाग के अंदर ये बात रखना पड़ेगी कि भैया जब हम पेपर वन करेंगे तो कम से कम 20 क्वेश्चन हमारे सही होना चाहिए, कम से कम 20 क्वेश्चन, यानी टोटल हमारे पास 60 नंबर इसमें से हमको जो है वो लाना है डेढ़ सौ में से, तब जाके कहीं जो है वो हम क्वालिफाई कर रहे हैं सेकंड पेपर के लिए। नहीं तो सेकंड में अगर आप 100 में से 80 पे क्वेश्चन भी सही कर दो और पहले वाले में 20 की जगह 19 भी सही हुए तो कोई उसका मतलब ही नहीं निकला, क्योंकि डिस्क्वालीफाई हो गए। तो करें क्या, मतलब अब ये जो प्रश्न खड़ा हो रहा है कि करें क्या, कैसे 20 क्वेश्चन लाएँ, दो रणनीतियाँ हैं जो मैं बता रहा हूं। पहले हबड़ दबड़ करके पूरे पचासों क्वेश्चन या पूरे सौ के सौ क्वेश्चन अटेंड करने के दिमाग नहीं लगाएँगे। क्यों नहीं लगाएँगे? जैसे मान के चलिए एक अच्छा बच्चा है जिसने सपोज मान के चलिए 25 क्वेश्चन बिल्कुल सही कर लिए, बिल्कुल सही, और उसको टोटल जो है वो अगर कहा जाए 25 क्वेश्चन से 75 नंबर आ गए, क्वालिफाइंग हमको चाहिए 60, लेकिन अगले 25 क्वेश्चन उसने तुक्के में मार दिए और बाय बैड लक उन 25 को उसे पूरे अटेंड कर लिए, 50 के 50 पूरे अटेंड कर लिए और उन 25 में से 20 गलत हो गए, ठीक है, तो आप समझ लो कितने बच्चे अब अपने पास 55, यानी वो इस 60 के स्कोर से कहीं नीचे रह गया। या अगर मान के चलिए उन 25 क्वेश्चन में से 16 ही गलत हो गए, तब भी वो जो है वो अगर कहा जाए कहाँ पे पहुँच जाएगा, 59 के ऊपर। इससे सिद्ध है कि बहुत रणनीति से काम करना पड़ेगा। सिक्योर कैसे करें अपने आप को ये देखें। तो जब भी पेपर आपको मिले बिल्कुल तनाव, देखिए पहले तो सबसे पहली जो बुनियादी बात बता दूँ, एग्जाम हॉल में कितना भी तनाव लोगे उससे कुछ होना जाना नहीं। आप सोचोगे मैं बहुत स्ट्रेस ले लूँ, अरे तो क्या उससे पेपर बन जाएगा? नहीं बनेगा। तो अपने आप को स्ट्रेस फ्री रखो। शुरू के प्रश्न देख के टेंशन में मत आ जाना। कई बार यह होता है कि क्वेश्चन पेपर में शुरू में दो चार क्वेश्चन बहुत ज्यादा टफ होते हैं, आखिरी के बिल्कुल सरल होते हैं, या किसी के में बहुत ज्यादा सरल होते हैं, आखिरी में बहुत टफ होते हैं। ना तो बहुत ज्यादा उत्साह, ना तो बहुत ज्यादा तनाव। श्री मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी की तरह अपने आप को रखना कि जब उन्हें पता चला कि मेरा राज्याभिषेक होने वाला है, ठीक है, मैं अब राजा बनूँगा, तब भी उनको इतना ज्यादा मतलब ऐसा नहीं कि बिल्कुल वो झूम उठे और जो है वो अगर कहा जाए मिठाइयां बांटने लगे या इस तरह से नहीं, वो शांत रहे, सहज रहे।
और अगले ही क्षण उनको जब पता चला कि नहीं यार, जो है वो मुझे तो चौदह वर्ष के लिए वनवास पे जाना है, तब भी उन्हें ऐसा नहीं कि जो है वो अगर कहा जाए कि वो रुदन करने लगे या परेशान होने लगे, बड़े सरल और सहज बने रहे। तो बस वैसे ही मेरा विश्वास है कि अगर आप एग्ज़ाम हॉल में अपने आप को बहुत शांत रख पाए तो आप वो युद्ध जीत जाओगे जो अभी आदि पुरुष का चल रहा है। <laughs> ठीक है, मेरा पूरा विश्वास है। जितना तनाव लोगे, तनाव लेने से किसी का भी एग्ज़ाम नहीं निकले, ये ध्यान रखें, है ना? तो करें कैसे, पहले अपन वो बात करें कि क्या रणनीति अपनाएँ। देखो, सबसे पहले पेपर मिला, पेपर वन से ही शुरू करना है, क्योंकि सबसे पहला तो वही है। पेपर टू थोड़ा सा कष्टकारक हो सकता है, इसलिए पीछे पेपर टू पे मत कूद जाना, पेपर वन से ही शुरू करना। अब पेपर वन में क्या करना है, सपोज़ पहले क्वेश्चन से ही हमने ले लिया, ये जैसे ये पेपर दिख रहा है, पहले क्वेश्चन। सबसे पहले तो बहुत शांत मन से एक से पचास तक उन क्वेश्चंस को चुन लेना जो क्वेश्चन बिल्कुल तुम्हें लगता है कि हंड्रेड एंड वन परसेंट इसमें कुछ गलत हो ही नहीं सकता, बिल्कुल गलत हो ही नहीं सकता, उसको बिल्कुल सीधे ही चुनना यहाँ पर, है ना। जैसे एक सिंपल सी लॉजिक है, जैसे सपोज मान लीजिए मैं एक स्टूडेंट के नजरिए से देख रहा हूँ, मुझे अभी इस पेपर में कितना आता वो मैं बात ही नहीं कर रहा। पहला दिया है कि मध्य प्रदेश के राज्यपाल के बारे में कौन सा सत्य नहीं है, ठीक है। हालाँकि ये मैं आपको बता दूँ क्योंकि ये बहुत सरल ही था, सत्यनारायण सिन्हा वाला ये और ये लालजी टंडन वाला, क्योंकि लालजी टंडन का निधन हुआ था 2020 में, है ना, और वो यूपी से थे, तो ये ऑटोमेटिकली जो है वो गलत हो गया, सत्य नहीं। पर ठीक है, चलो अपना दिमाग नहीं चला, अपन ने सोचा अरे यार नहीं समझ आ रहा, छोड़ दो, आगे बढ़ जाओ, ठीक है। वर्तमान में मध्य प्रदेश में विधानसभा में महिलाओं के ये आगे बढ़ जाओ। मध्य प्रदेश में पंचायती राज ग्राम स्वराज अधिनियम लागू करना जो है वो सबको रटा होगा, 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे, ये पहला सही हो गया। अब बहुत शांत मन से देख लिया कि 94 लिखा कि 93 लिखा, पता चले यहाँ ये आंसर शीट है आपकी, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो है वो अगर कहा जाए आपको गोले बनाना है, अब वहाँ पर देख रहे हो 25 जनवरी 1994 आ रहे, वेरी गुड, और यहाँ आंसर में भर रहे हो बी। बहुत शांत, जितना शांत रहोगे, जितना अपने आप को पैनिक होने से बचाओगे, उतना ज्यादा एग्जाम हॉल में बेहतर कर पाओगे। ये मेरा व्यक्तिगत अनुभव, स्वयं के ऊपर अनुशासन रख लेना, वहाँ निकल जाएगा एग्जाम। सबसे पहले ये करा तो ये पहला क्वेश्चन अपना जो है वो सही हो गया कि हाँ यार इसका आंसर डी है, hundred and one percent sure है कि डी है, यानी अभी हमारे पचास में से एक क्वेश्चन तो हमारा तैयार हो गया। फिर आगे बढ़े, सिद्धेश्वर बाणगंगा मेला मध्य प्रदेश में किस शहर में लगता है, चलो नहीं मालूम, ठीक है, हालाँकि शिवपुरी में लगता है, नहीं मालूम, भूल गए, छोड़ दो। 2002 में मध्य प्रदेश राज्य स्तरीय गौरव दिवस, अब यहाँ पर नहीं मालूम, अभी अपन कह रहे हैं कि बिल्कुल छोड़ दिया जाए, यहाँ पर क्या है ऐसे क्वेश्चन। हालाँकि ये भी बहुत बेसिक सा है, शहडोल में हुआ था, ऑलमोस्ट इस क्लास में सबको मालूम है, हल्का फुल्का करंट अफेयर्स पढ़ा पढ़ा भी होगा आपने तो।
2011 में जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में बालाघाट ज़िले का लिंग अनुपात कितना है? बेसिक सा है 1021 ये सबको याद ही होगा क्योंकि चार ही ज़िले ऐसे हैं 2011 की जनगणना में जिनका लिंग अनुपात जो है वो 1000 से ज़्यादा है मध्य प्रदेश में, चार ज़िले। तो चार ज़िले आपने याद कर ही रखे होंगे, मुझे मुझे पूरा विश्वास है। तो ये दूसरा हो गया। इस तरह से सातवां चला, नहीं समझ पड़ा। ऐसे बढ़ते बढ़ते आप जब नीचे की ओर बढ़ोगे, जैसे आपने देखा कि मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना, सबको मालूम है 2022 में कितने होर्डिंग पोस्टिंग लगाए, ये 2022 लगा दिया। जैविक खेती का योगदान नहीं मालूम है, छोड़ दो। ठीक है, जलवायु क्षेत्र, कितने जलवायु क्षेत्र में, सबको मालूम है ग्यारह जलवायु क्षेत्र, पाँच फ़सल चक्र, बिल्कुल बच्चों बच्चों छोटी से छोटी सस्ती सस्ती गाइड के अंदर लिखा हुआ। सस्ती से सस्ती गाइड के अंदर ये चीज़ लिखी हुई है, यहाँ पर अगर कर तो दस बार इसको मतलब ये वाला टिक लगा दिया। अभी अपने चार क्वेश्चन हो गए बीस में से। ठीक है, ऐसे अपन बहुत शांत मन से धीरे धीरे बढ़े, यहाँ पर देखते जाएँ कि भाई जो है वो जो है वो कौन से क्वेश्चंस अपने से बन रहे हैं, और नीचे बढ़ते बढ़ते आप आखिरी तक, जैसे लिखा हुआ है आहार अनुदान योजना, इतने सारे एग्ज़ाम से पूछी जाती है कि आप सोच नहीं सकते, क्योंकि अत्यंत पिछड़ी जनजातियों के लिए आहार अनुदान योजना। तो अपने को सबको ही मालूम है कि बैगा, भारिया, सहारिया तीन ही अत्यंत पिछड़ी जनजाति। अरे तो जनजातीय कार्य विभाग ही देख रहा होगा ना अगर अत्यंत पिछड़ी जनजाति का है तो। तो ये वाला लगा दिया ए। ऐसे करते हुए धीरे धीरे मैं भी करा भी दूँगा, आपको पूरे भी समझा दूँगा, आप नीचे बढ़ते जाओ। मुझे पूरा विश्वास है कि आपको कम से कम 20 क्वेश्चन 25 क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो ऑलमोस्ट सबसे बन जाते हैं, तनाव के कारण गलत हो जाते हैं। जैसे 18 नंबर का क्वेश्चन है, सबको मालूम है सोनागिरी दतिया में। सारू मारू की गुफाएँ सबको मालूम है सीहोर में है, पान गुड़ाड़िया, सारू मारू की गुफाएँ, ठीक है, ये बुद्धकालीन स्तूपों के लिए प्रसिद्ध हैं, सबको मालूम। सतधारा का स्तूप, या भी आप रायसेन चले जाओ, सांची का स्तूप या रायसेन चले जाओ, उदयगिरी की गुफाएँ या विदिशा चले जाओ, ये सबको जो है वो मालूम है, कुछ इसमें है ही नहीं। या फिर जो है वो अगर कहा जाए जैसे बीस नंबर का पन्ना में, अब थोड़ा बहुत अगर आप डिस्ट्रिक्ट के वेबसाइट को फॉलो करते हो तो बलदेव जी मंदिर भी आपने जो है वो देखा ही होगा। चलो हम कह रहे हैं नहीं मालूम, लेकिन अठारह उन्नीस तो सरल ही था ना। सोनागिरी बिल्कुल सिंपल सिंपल पूछ लिया, मुक्तागिरी, बावनगढ़, सोनागिरी, ठीक है, गोमटगिरी, ये तो बेसिक हैं, सब बच्चे याद कर ही लेते हैं, याद करने वाले हैं, वन लाइन फैक्ट वाले। अठारह उन्नीस अपन ने जो है वो गोला बना दिया। फिर उसके बाद आगे बढ़े, ठीक है, पढ़ने वाला आ रहा है कि यार इसको पढ़ना पड़ेगा, छोड़ दो, अभी अपन फ़र्स्ट पेज पे दिमाग नहीं खर्च करेंगे, तनाव नहीं लेंगे बिल्कुल। धीरे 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 आगे बढ़ते गए, यहाँ से ये आगे बढ़े, यहाँ से, ठीक है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ही छोड़ दो, ठीक है, कंप्यूटर नेटवर्क में आरपीसी जो है वो क्या होता है छोड़ दो, ठीक है। अब ये ये इसमें तुमको ऐसे नहीं आएँगे, ध्यान रखना ज्यादा, एग्जैक्टली ये कंप्यूटर वाला प्रोग्राम है तो मतलब सिलेबस था, दो चार क्वेश्चन ऐसे उसने पूछ लिए। सत्ताईस वाला नहीं बन रहा छोड़ दो, अट्ठाईस वाला नहीं बन रहा छोड़ दो, इस तरह से अपन ने ये पेज उन्होंने कहा नहीं बन रहा, कोई टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, नहीं बन रहा कोई बहुत बड़ा तोप थोड़ी हो गई, नहीं बन रहा तो क्या होगा, यहाँ पर अगर कहा जाए तनाव लेने से कोई बन जाएगा क्या, बिल्कुल ठीक है यार, देखेंगे अभी आखिरी तक तो जाए, पचास के बाद फिर जब रिवाइज करेंगे तो देखेंगे। अब छिंदवाड़ा जिले का पातालकोट भारिया जनजाति के जो है वो देव देवताओं के लिए जो है वो प्रसिद्ध है? वैसे तो ज्यादातर को पता ही होगा कि वो भीमा देव है, ठीक है, यानी भीमसेन देव जिनको कहा जाता है। तो पर ठीक है, नहीं मालूम है तो कोई बहुत बड़ा इश्यू नहीं, छोड़ दो। गोंडों को कोयतोर कहते हैं, ये तो बेसिक है, पता होगा, नहीं पता है तो चलो ये भी छोड़ दो, ठीक है। आला गायन हर बच्चे बच्चे को जो है वो रटा है कि जगनिक ने आला लिखा, आला खंड के लिए जगनिक को जो है वो अगर कहा जाए जाना जाता है, कोई ऐसा नहीं होगा जो इस क्लास में जिसको ना मालूम। तो ये वाला उन्होंने कहा <coughs> चौंतीस वाला जो है वो जगनिक कर लिया। चौंतीस से अगर कहा जाए इनमें से किस जो है वो अगर कालिदास की किस रचना का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद हुआ है, चलो लगा कि यार हमको नहीं मालूम है, छोड़ दो, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, छोड़ दें। हालाँकि ऐसे क्वेश्चंस तक जाने का एक तरीका भी होता है, पहले अभी फर्स्ट फेज में नहीं सेकंड फेज में मैं बताऊँगा। वो फेज ये रहता है कि आपको ये दिमाग लगाना है रिस्क फैक्टर कहाँ पे, कि यार कालिदास की पहचान किससे है, सात ग्रंथ लिखे, लेकिन तुमसे कोई पूछेगा तो किसके बारे में पूछेगा, तो तुम सबको मालूम है कि कालिदास की पहचान है दुष्यंत और शकुंतला से, क्योंकि दुष्यंत और शकुंतला के ऊपर ही कालिदास ने, ठीक है, अगर कहा जाए अभिज्ञान शाकुंतलम नाम का ग्रंथ जो है वो लिखा, अभी पिक्चर भी आई थी उसके ऊपर, ये पता होगा, तो उससे भी अपन जा सकते थे अगर जाना चाहते तो, पर ठीक है। अब जो है वो अगर कहा जाए ऐसे, अब माच ऑलमोस्ट जो है वो इस क्लास में सबको मालूम है कि माच जो है वो अब मध्य प्रदेश का राज्य नाट्य ही है माच यहाँ, तो ये तो सबको ही पता होगा, तो लोकनाट्य हो गया यहाँ पर, ये यहाँ अभी मैं आपको खुद बता रहा हूँ, है ना, मतलब आप देखो खुद आप गिनोगे पचास में अगर आप देखोगे तो मुझे लगता है कि कम से कम पंद्रह क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो जरूरत ही नहीं है किसी बच्चे को किसी की, या पंद्रह से बीस क्वेश्चन के कहीं कोई दिमाग में। जैसे एक सिंपल सी लॉजिक है, यहाँ लिखा हुआ है निम्नलिखित में से किस जिले में, यार अब ये तो सस्ती से सस्ती गाइड में भी लिखा हुआ है कि मध्य प्रदेश की कितने जिलों से होकर जो है वो कर्क रेखा जो है वो निकलती है, ठीक है, अगर आप कुछ बिल्कुल सस्ती सी गाइड लोगे उसमें भी आपको जो है वो ये चीज मिल जाएगी, ठीक है। तो ये रानी अवंतीबाई सागर परियोजना, कोई ऐसा नहीं होगा जिसको ना मालूम होगा रानी अवंतीबाई। अब अवंतीबाई का संबंध ही जबलपुर से है, ठीक है, रानी अवंतीबाई लोधी का संबंध ही जबलपुर और उसके आसपास के क्षेत्र मंडला जबलपुर इसके, तो वो अलग ही दिख रहा है जबलपुर उसके अंदर यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ इस तरह से अगर हम पूरे पचास क्वेश्चन में से अगर टेक्निकली, जैसे अगर मुझे लगता कि अगर मैं पेपर कर रहा होता और मैं आप ही की जगह होता तो मुझे क्या क्या पता होना चाहिए, सपोज सपोज अगर कहा जाए तो मुझे ये पता होना चाहिए कि मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम उन्नीस सौ बयासी, क्योंकि मध्य प्रदेश के जितने इंस्टीट्यूशन हैं उसकी स्थापना में पता होना था, तो ये मेरा पहला सही हो जाता, ठीक है। पन्ना वाला ये भी मेरा बिल्कुल सही हो जाता क्योंकि जो केन है, ठीक है, यहाँ पर अगर कहा जाए वो बहुत ही ज्यादा चर्चित है, वहां जो है वो अब जैसे चंबल अगर कहा जाए अपने घड़ियालों के लिए फेमस है, जैसे केन में भी जो है वो अगर कहा जाए उसका नाम ही है केन घड़ियाल सेंचुरी, मतलब अगर आपने कभी कोई गाइड भी पढ़ी होगी तो उसमें केन खाली नहीं लिखते, उसको लिखते केन घड़ियाल सेंचुरी। तो ये दूसरा भी मेरा सही जाता है। रानी अवंतीबाई वाला तीसरा मेरा बिल्कुल सही जाता। सैतालीस वाला ये क्वेश्चन है, ये भी मेरा जो है वो मेरा सही जाता है, क्योंकि माता टीला बाँध जो है वो ऑलमोस्ट जो है वो मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश की सबको मालूम है कि संयुक्त परियोजना, कोई ऐसा नहीं, ये तीन मेरे चले जाते। अमरकंटक, मध्य प्रदेश में अगर चर्चित पावर प्लांट की बात करें तो अमरकंटक चचई, ये सबको ही पता होगा। चलो आपको ना पता हो तो अपन कहते हैं तीन तो चले गए। इसके ऊपर में थोड़ा बढ़ता, ठीक है, मध्य प्रदेश के अंदर सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र अगर ढूंढता तो मुझे मालूम था कि हाँ यार वर्षा कहाँ होती। तो आपको मालूम है कि जैसे वर्षा होगी तो पर्वतीय क्षेत्रों में, जैसे अगर कहा जाए मध्य प्रदेश के अंदर ये सतपुड़ा है, अब ये क्लाउड्स यहाँ से पहुँचे आगे बढ़ते हुए यहाँ से, अब ये यहाँ पर पचमढ़ी के आसपास ही अच्छी खासी जो है वो अगर कहा जाए वर्षा करेंगे। अब पचमढ़ी के आसपास यहाँ पर क्या दिख रहा है, महादेव हिल्स दिख रही है, तो अपन अंदाजा भी दिमाग लगा सकते हैं, इसको जो ओरोग्राफिक रेनफॉल बोलते हैं, तो हम अंदाज से आ सकते हैं। तो ऐसे अगर मैं कुल अगर पंद्रह सोलह क्वेश्चन ही निकाल लेता आपके नजरिए से, तो फर्स्ट फेज में मैंने क्या करा कि वो निकाल लिए। अब सपोज मैंने काउंट वहाँ काउंट कर लिया अपन ने, हाँ यार सोलह क्वेश्चन हो गए मेरे, या हाँ यार मेरे बीस क्वेश्चन हो गए, या यार मेरे पच्चीस क्वेश्चन हो गए, जितने आपका जो है काउंट जा रहा है, उससे आपको कम से कम एक संतुष्टि हो जाएगी कि यार ये वो क्वेश्चन है जो हंड्रेड एंड वन परसेंट मेरे श्योर है कि मुझे जो है वो आ रहा है। देखो दो तरह से आपको तुक्का लगाना होता है। एक बच्चा वो, हालाँकि ये बोलना नहीं चाहिए, एक बच्चा वो जिसको लग रहा है कि मुझे तो कुछ आ ही नहीं रहा, जब कुछ आ ही नहीं रहा तो वहाँ ज्ञानी बनने से कुछ नहीं है, आप पूरा तुक्का ही मारो फिर तो, ठीक है यार पचास के पचास जो है वो तुक्का ही मारो आप, तो उसमें कुछ नहीं है। लेकिन एक जो सोच रहा है कि यार मेरा पचास परसेंट हिस्सा मेरे हाथ में, पचास परसेंट में मैं श्योर नहीं, वहाँ उसको रिस्क लेना चाहिए। अब रिस्क कहाँ लिया जाए क्वेश्चंस में, ये ध्यान रखिए। अभी सेम प्रक्रिया आप सेकंड पेपर में अपनाना, यानी पहले फेज में अपन ने क्या करा, अपने आप को सिक्योर जोन तक, कितना सिक्योर जोन के आसपास कहाँ खड़े हो गए, ठीक है, सिक्योर जोन के आसपास जहाँ खड़े हो गए वहाँ पर, तो सिक्योर जोन में मतलब अगर 20 क्वेश्चन, अगर आप 20 क्वेश्चन ठीक कर रहे हो तो आप सेफ जोन में। उसके बाद फिर आप उन्हीं क्वेश्चन में रिस्क लो जिनमें कहीं ना कहीं आपको लग रहा है कि यार ये आंसर हो सकता है, या मेरा प्रेडिक्शन कहता है कि ये होना चाहिए। दो तरीके से, जैसे इसको ऐसे समझ लो, जो मैं कहना चाह रहा था कि मैं ऊपर से जाता, अब फिर से मैं यहाँ से गया, अब मान के चलो ये पहले ही क्वेश्चन है, अभी मुझे नहीं आता। मध्य प्रदेश की प्रथम राज्यपाल सरला ग्रेवाल, ये मुझे मालूम, ऑलमोस्ट सबको मालूम। सबसे अधिक लंबे समय तक सेवारत राज्यपाल, ठीक है, एच वी पाटस्कर, ये भी ऑलमोस्ट सबको जो है वो मालूम है। एकमात्र राज्यपाल जिनका जन्म, ठीक है, मध्य प्रदेश में ही हुआ, ये गलत है। लालजी टंडन का तो संबंध था ही नहीं यहाँ से, वो तो यहाँ गवर्नर रहे, यूपी से थे। तो ये अभी 2020 में करंट अफेयर्स में भी था। तो अगर हम अंदाजा लगाते, जैसे आप इकहत्तर से 77 के बीच, 1971 से, मैंने कई सारे वीडियो में ये बात बोली है कई बार कि 71 से 77 के बीच में जो है वो सत्यनारायण सिन्हा गवर्नर थे, कॉन्स्टिट्यूट असेंबली में भी थे वो, है ना, मतलब संविधान सभा में भी थे वो मेंबर।
तो मैंने दिमाग लगाया कि यार ये वाला हो, इसमें मैं रिस्क ले सकता था क्योंकि मैं, मगर मुझे नहीं भी मालूम था कि उनका उत्तर प्रदेश में जन्म हुआ, तो मुझे ये तो मालूम था कि मध्य प्रदेश के तो नहीं थे, ये तो मुझे मालूम है कि मध्य प्रदेश के नहीं थे। तो यहाँ पर मैं इसमें तुक्का जो है वो लगा सकता हूँ, मतलब इस तरह से अगर कहा जाए तुक्का लगाने वाली चीजें जो है वो यहाँ पर, यह सिंपल सी लॉजिक है। यहाँ लिखा हुआ है कि जैसे ये वाला है ना, तुक्का कहाँ लगाना है ये भी ध्यान से। वर्ष 2022 में मध्य प्रदेश राज्य स्तरीय आदिवासी, अब सोचो क्या भोपाल में ट्राइबल पॉपुलेशन है, क्या इंदौर में ट्राइबल पॉपुलेशन नहीं है ना। अब क्या बचा, झाबुआ और शहडोल दो ही जगह बचे। सपोज मान के चलिए आपको पता था कि शहडोल है, ठीक है, सपोज मान के चलिए आपको पता था शहडोल है तो वेल गुड, नहीं पता था तो हो सकता है बाय बैड लक आप उसमें झाबुआ मार देते, या हो सकता है कि आप शहडोल ही मार देते। ऐसी स्थिति में अगर आप इसको ये मानो कि आप 10 क्वेश्चन कर रहे हैं तो 5 के सही होने की संभावना है, 10 में से 5 के, तो 5 अगर सही हो गए तो आपके कितने नंबर आ गए, बेसिक अगर कहा जाए 15 नंबर, और 5 अगर गलत हो गए तो आपके कितने नंबर कट गए, 5 नंबर, है ना। यानी यहाँ पर आपके जो है वो ओवरऑल 10 नंबर से आप विजेता हो गए। तो पहली चीज आप हमेशा ध्यान रखिएगा, एक गणित का सूत्र होता है प्रोबेबिलिटी, जिसका मतलब होता है प्रायिकता। प्रायिकता ये कहती है कि अगर एक नर्सरी के बच्चे को ये MPPSC का पेपर दे दिया जाए, नर्सरी के बच्चे को, और उसमें 100 प्रश्न हो तो उस बच्चे के 25 क्वेश्चन सही होंगे, क्योंकि अगर वो सब पर ए ए टिक लगाएगा तो प्रायिकता हर 100 में से एक चौथाई प्रायिकता तो होगी, ठीक है। जैसे अपन बोलते हैं ना कि सिक्का उछाला तो हेड आएगा या टेल आएगा, आपको किन क्वेश्चन का सिक्का उछालना है, जिनमें हेड या टेल की स्थिति हो, खड़ा सिक्के की स्थिति पे मत जाना। अब आप कहोगे खड़े सिक्के की स्थिति क्या हो गई सर, तो खड़े सिक्के की स्थिति भी देख लेते हैं कि क्या हो गई। खड़े सिक्के की स्थिति का मतलब है, जैसे ये सिंपल सी लॉजिक है, यहाँ पर लिखा हुआ है centre for monitoring Indian economy के अनुसार अक्टूबर 2022 में मध्य प्रदेश में बेरोजगारी, क्या हम अंदाजन तुक्का लगा सकते हैं कितना परसेंट बेरोजगारी थी? ये चारों ही आंसर आपके लिए हवा हवाई थे, चारों ही। यहाँ पर अगर कहा जाए तो जब चारों ही हवा हवाई थे तो आप क्यों रिस्क ले रहे हैं, क्यों? क्योंकि ऐसी स्थिति में केस क्या बिगड़ेगा आप समझ लो। आपने टोटल इस स्थिति के, यानी जिसमें चारों में ही आपको नहीं मालूम कुछ, आपने 10 क्वेश्चन करे, ठीक है। अब 10 क्वेश्चन में से टेक्निकली आपके सही होने की संभावना कितनी है प्रोबेबिलिटी के अनुसार, 2.5 टेक्निकली, क्योंकि चारों ऑप्शन में से अभी अपन ने 2.5 को थोड़ा बढ़ा के कर दिया 3, तीन क्वेश्चन आपने सही किए तो तीन त्रिका नौ, आपके पास नौ, नौ नंबर आए। यहाँ पर अगर कहा जाए, मैंने बढ़ा के कर दिया आपको जो है वो अगर कहा जाए, ठीक है। और 7 आपने क्या कर दिए, गलत कर दिए, तो आपके पास जो है ओवरऑल कितने नंबर आए, 2 नंबर, यानी यहाँ आपकी संभावना जीत की क्या हो गई, ना के बराबर।
और अगर मैं ढाई से करता तो फिर तो कहानी आप समझ ही लो कि कहानी में आप उलझ जाते। क्योंकि अगर इसको मैं तीन की जगह पीछे कर देता, यानी ढाई की जगह दो कर लेता तो दो तिया छह आपके सही हो जाते, छह नंबर आ रहे होते, और आठ आपके गलत हो जाते, यानी ऑलरेडी आपके जो है वो आप आंसर कहाँ चला जाता, माइनस टू, समझे यहाँ पर। तो ये ज़रूर ध्यान रखना भैया, उस बच्चे के लिए जिसकी गाड़ी नील बटे सन्नाटा हो गई एग्ज़ाम हॉल में, बना ही नहीं रहा कुछ, वो तो दे घुमा घुमा के जय श्री राम करके गोला बनाए, हम तो कह रहे जो बनाए। लेकिन जिसको लग रहा है, देखो सबकी परिस्थिति है, मैं ये नहीं कह सकता कि कौन, ईश्वर करे कि आप सबका ही पेपर निकले, हम तो कहते प्रयास तो जो कर रहे हैं, जो सबसे श्रेष्ठ करेगा वही आगे जाएगा। दूध सब हो, है ना, जो मक्खन होगा वही सबसे ऊपर तैरेगा, ये ध्यान रखना, आपको मक्खन बनना है उसके अंदर, जिसको कितना भी दबा के नीचे रखो ऊपर ही आता है। तो बुनियादी बात यहाँ पर निकल कर आई कि हम रिस्क कहाँ लें, हम रिस्क इसमें नहीं लें, क्योंकि इसमें हमारी प्रिडिक्शन क्या है, यानी जो हमारी जो पूर्वाग्रह की धारणा है कि यार ये हो सकता है, ये तुक्का वो एक बटे चार ही है, तो एक बटे चार, एक बटे चार, एक बटे चार, एक बटे चार, कौन सा एक बटे चार आपके फेवर में जाएगा, गॉड नोस। ठीक है, यानी अगर ये वाला चला गया और यही सही हुआ तो आप बिल्कुल सही हो गए, और अगर इन तीनों में से कोई चला गया तो आप नुकसान में चले गए, ये ध्यान रखिए। तो अब क्या करें, किन क्वेश्चंस पे करें जिनमें 50, अब 50 50 भी कैसी होती है, 50 50 दो तरह की होती है। एक 50 50 होती है एग्जाम में कि मुझे आंसर मालूम है कि यार ये या इनमें मैं कंफ्यूज हूँ, ठीक है, यानी ये वाला हो सकता है या ये ए हो सकता है या सी हो सकता है। जैसे अपन ऐसे समझ लें 50 50 को कि यार मुझे याद है कि 1994 में मध्य प्रदेश जो है वो ग्राम पंचायती राज अधिनियम लागू हुआ था, 94 में, 25 को हुआ था कि 26 को हुआ, ये 50 50 है क्योंकि दो 94 की डेट है। इसमें अब आप कोई भी लगाओगे आपके आधे आधे अंदर बाहर होने की संभावना रहेगी। एक 50 50 वो होता है कि मुझे ये याद है कि 94 में आया था, लेकिन मुझे ये याद नहीं आ रहा है कि वो 25 तारीख का था कि 26 तारीख का था। एक 50 50 ये होती है, ठीक है। इस 50 50 में भी रिस्क ले सकते हैं अपन, कोई भी, चाहे वो सेकंड पेपर हो, यूनिवर्सिटी एक्ट वाला हो या किसी का हो। जैसे मान के चलिए यूनेस्को, यूनिसेफ, ऐसा कोई इंस्टीट्यूशन है, अब उसमें सपोज़ डेट लिखी हुई है 16 अक्टूबर, 12 अक्टूबर, और दो डेट में 1946 लिखा है, दो में 1945 लिखा है। आपको याद है कि यार 1946 ही था, डेट याद नहीं है, तब आप रिस्क लो, क्योंकि उसमें आधे सही होने की और आधे खराब होने की संभावना बनेगी, ठीक है। यानी ये पहला रिस्क फैक्टर समझ पड़ गया कि कैसे रिस्क जो है वो मैनेज करना है। दूसरा जो होता है वो होता है अपने ज्ञान का और अनुभव का उपयोग एग्जाम हॉल में करना। दो तरह से चीज होती है, एक होता है ज्ञान और एक अनुभव, जिनको हम एग्जाम हॉल में उपयोग में जो है वो लाते हैं। वो कैसे होगा, तो उसके लिए कुछ क्वेश्चंस, एक आध अपन उसके नेचर का भी क्वेश्चन जो है वो देखने की जो है वो कोशिश करते हैं कि आ, मतलब अगर कहा जाए कि इस तरह का जो है वो आ, ज्ञान और अनुभव से हम जो है वो क्वेश्चन तक जाएँगे तो कैसे जो है वो जाएँगे, ठीक है। जैसे अगर कहा जाए लिखा हुआ है मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी, एक सिंपल सा जो है वो शब्द पूछ रहा है। अब वहाँ दिमाग लगाए, यार मौलाना अबुल कलाम आजाद कौन थे? यार भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे। इनके नाम से जो है वो अगर कहा जाए शिक्षा दिवस, आपने सुना होगा ना, शिक्षक दिवस और राष्ट्रीय शिक्षा दिवस दोनों अलग अलग, वो उनका संबंध कांग्रेस से जुड़े हुए थे। अच्छा, हमारे भोपाल में मैरिट का नाम भी जो है वो अगर कहा जाए इन्हीं के नाम से, यानी आप वहाँ दिमाग लगा रहे हो कि यार ये मौलाना अबुल कलाम, तो जब आपने वहाँ दिमाग लगाया, यहाँ आपको आंसर नहीं मालूम, हम तो कहते हैं अभी भी आप इस पेपर को देख रहे हैं, किसी को लग रहा है यार मुझे तो पता ही नहीं कि इसमें जो है वो आंसर क्या होगा, लेकिन उसको ये लग रहा है कि यार मौलाना अबुल कलाम आजाद का शिक्षा से सरोकार है, तब वो तुक्का कहाँ लेके जाएगा? यहाँ पर अगर कहा जाए वो तुक्का जो है वो शिक्षा के ऊपर ही लेके जाएगा ना, तब जो है वो हमको ये समझ पड़ेगा कि यार ये जो है वो अगर कहा जाए कि कैसे जो ट्रॉफी जो है वो का जो संबंध होगा वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से जो है वो जोड़। तो अभी जो है वो अगर कहा जाए हम जो है वो इसको जो है वो लिंक कर सकते हैं कि यार ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की होगी कि मिनिस्ट्री ऑफ जो है वो टूरिज्म की होगी कि मिनिस्ट्री ऑफ क्या बोलते हैं आपके जो है क्या बोल सकते हैं इसको आपका स्पोर्ट की होगी कि मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी की होगी। ऐसे हम उसके आंसर तक जो है वो जाने की कोशिश, मतलब इन क्वेश्चंस में जाने तक जो कोशिश होगी वो यही एक तरीका होता है जिससे हम क्या कर सकते हैं, इन क्वेश्चंस में जा सकते हैं। क्या ये वाला ये एक तरीका है कि कौन देगा, क्या देगा, कैसे देगा, यानी यहाँ तुक्का लगाओ। अभी जैसे सपोज मान के मुझे नहीं मालूम कि यार ये खेल मंत्रालय दे रहा है कि शिक्षा मंत्रालय, इनमें से ही फिफ्टी फिफ्टी है, लेकिन मुझे मालूम है कि यार जो है वो ट्रॉफी लिखा हुआ है तो या तो खेल मंत्रालय दे रहा होगा या ट्रॉफी लिखा है तो शिक्षा मंत्रालय देगा। यानी यहाँ मेरा तुक्का किस कितने परसेंट फिट बैठ रहा है, फिफ्टी। मैंने एलिमिनेट किसको कर दिया, टूरिज्म को तो कर दिया और जो है वो माइनॉरिटी को कर दिया, क्योंकि माइनॉरिटी से थे वो, लेकिन कहीं ना कहीं कोई ऐसे आपने कभी ये नहीं देखा कि यार माइनॉरिटी से सीधे जो है वो लिंक करके जो है उनको देखा जाए या जो है वो अगर कहा जाए जोड़कर जो है वो बात की जाए। तो एक ये भी हो सकता है कि यार अब हमारे पास फिफ्टी फिफ्टी हो सकता है कि शिक्षा मंत्रालय है तो हमारा फिफ्टी परसेंट ठीक है, खेल मंत्रालय तो भी हमारा जो है फिफ्टी, मतलब दोनों में तुक्का जो लगाया। और अगर जैसे ऐसा ही कोई क्वेश्चन ले लेते हैं अपन, जैसे सपोज मान के चलिए और यहाँ पर ले लिया जैसे आहार अनुदान, चलो आहार अनुदान छोड़ दो, आहार अनुदान अपने को किसी को सपोज लगा कि यार मुझे तो पता ही नहीं आहार अनुदान क्या है तो क्या करूँगा यहाँ पर। अब जैसे ये शब्द लिखा हुआ है यहाँ पर, सुरक्षा के लिए उपयोग किए जाने वाले शब्द जो है वो हनीपोर्ट, ठीक है, का जो है वो अब जो है वो अब यहाँ पर दिमाग लगाए कि यार ये शब्द कहीं क्या मैंने सुन रखा, कभी कोई ऐसी स्थिति आई जब मैंने क्या इसको सुना है, यहाँ पर अगर कहा जाए तो अगर लगा आपने कभी पढ़ रखा है तो आप इसके आंसर तक जा सकते हो। ये अभी मैं पेपर सॉल्व नहीं कर रहा था ना, अभी चाहता तो ये पूरा पेपर मैं आपको सॉल्व करा था, लेकिन अभी मैं उस जगह तक जा रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चंस तक आपको जो है जाना, एक एक आंसर बता के भी मैं अपना और आपका समय खराब करूँ।
क्योंकि अगर मैं आंसर बता रहा हूँ तो मैं पेपर सॉल्व करा रहा हूँ, मैं पेपर सॉल्व नहीं करा रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ कि वहाँ पर क्या तरीका होगा जिससे आप ये तय करोगे कि या तो मैंने जो बात बोली उसको आप अपने दिमाग में रख लीजिए, या तो मुझे केस नंबर वन सौ प्रतिशत आंसर पता है, या तो केस नंबर टू मुझे पचास प्रतिशत आंसर पता है, ये मेरा रिस्क है, यहाँ तक मैं रिस्क लूँगा। तीसरा, मुझे आंसर पता ही नहीं है लेकिन मेरा ज्ञान, ठीक है, और मेरा व्यवहारिक ज्ञान और मेरा प्रिडिक्शन यानी मेरा पूर्वाग्रह कहता है कि इन दो क्वेश्चंस में से, यानी ए बी या जो है अगर कहा जाए सी डी, इनमें से कोई दो सही होंगे, उनमें से कहीं ना कहीं कोई जो है वो आंसर होगा, वहाँ तक मैं रिस्क लूँ। चौथा केस है कि मुझे कुछ भी नहीं पता, मैं रिस्क बिल्कुल ना लूँ, मैं अपने आप को एग्जाम से बाहर ही फेंकूँगा, ये मैं आपको प्रॉमिस कर दे रहा हूँ। माइनस मार्किंग वाले क्वेश्चंस के अंदर ज्यादा कट ऑफ नहीं जाता। कई बच्चे पूछते कितना कट ऑफ जाएगा, वो मैं कैसे बता दूँ, वो तो पेपर तय करेगा, पेपर आएगा उसके बाद तय होगा कि क्या कट ऑफ जाना चाहिए, कितना जाना चाहिए। ये सब तुक्का लगाने वाली बात होती है, तो तुक्कों से एग्जाम नहीं निकलते। ठीक है, आप अपना सबसे बेहतर एफर्ट्स लगाइए, अभी उसके ऊपर काम करिए। तो ये जो बुनियादी बात यहाँ समझ गई कि अपने पास जो केस हो गया वो शुरू के तीन केस पे ही काम करना है, पेपर वन में भी और पेपर टू में भी, है ना। जैसे मैं एक, एक आध और नीचे जो है वो चला जाता हूँ क्वेश्चन, जैसे अभी सामने मैंने ये खोला, क्या निम्नलिखित में से कालिदास की किस रचना का अंग्रेजी भाषा में, अब मैंने लगाया कि कालिदास की सात रचना है, कुमार संभव भी है, मेघदूत भी है, रघुवंश भी है, अभिज्ञान शकुंतलम भी है, विक्रमोर्वशीय भी है यहाँ पर अगर कहा जाए, और जो है वो मालविकाग्निमित्रम भी है। अब सपोज यहाँ आपको उलझन कहाँ होती, मध्य प्रदेश के इतिहास से जुड़ी हुई किताब का नाम है मालविकाग्निमित्रम, क्योंकि अग्निमित्र जब विदिशा का गवर्नर था तब उसने कैसे विदर्भ का युद्ध लड़ा, उसकी कहानी मालविकाग्निमित्रम में है। अग्निमित्र के बाद के जो राजाओं ने कैसे अगर कहा जाए कि बैक्टीरियंस को हराया, उसकी कहानी भी मालविकाग्निमित्रम में। अब यहाँ मालविकाग्निमित्रम होती तो मुझे कंफ्यूजन हो जाता कि यार मालविकाग्निमित्रम एमपी से जुड़ी तो शायद यही, लेकिन ये चार ग्रंथों को ध्यान से देखो, कालिदास को जब भी लिखा पढ़ा जाता है तो उसकी पहली खासियत होती है कि या तो वो मेघदूत से अपन उसको समझ रहे इन चारों में, या अभिज्ञान शकुंतलम, ज्यादा पहचान अभिज्ञान शकुंतलम की, तो या तो आंसर मेघदूत होगा या अभिज्ञान। तो यहाँ मेरे पास फिफ्टी फिफ्टी की श्योरिटी है, यहाँ पर मेरे पास फिफ्टी फिफ्टी की श्योरिटी है कि यहाँ पर मेरा या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा, इसीलिए इस क्वेश्चन में मैं रिस्क ले सकता हूँ। इस तरह के क्वेश्चंस में मैं रिस्क, यानी कहाँ मैं रिस्क ले सकता हूँ, अभी अपन उसकी बात कर रहे हैं। इस प्र, इस वाले प्रश्न में जो है अगर कहा जाए मुझे रिस्क लेने में कोई दिक्कत नहीं होगी, है ना। जैसे यहाँ अभी जैसे ये लिखा हुआ है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने 1946 में निम्न में से किस विश्वविद्यालय जो है अगर कहा जाए नाम से विद्यालय प्रारंभ किया। सपोज मान के चलिए ये क्वेश्चन है। अब यहाँ दिमाग लगाया अपन ने, कि यार जो है बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, थोड़ा सा अपन ने अपना कॉमन सेंस जो है वो शुरू करा सोचना। हमें पता चला कि यार उन्होंने अपने जीवन के अंतिम समय में बौद्ध धर्म को अपना लिया था। वो बौद्ध धर्म के सिद्धांतों को जो है वो फॉलो करने लगे तो उनका कहना था कि भाई मेरा जन्म तो हिंदू की तरह हुआ, लेकिन मेरी मृत्यु नहीं होगी, उनका मानना था। तो कहीं ना कहीं कॉम्प्लिकेटेड कास्ट सिस्टम या इस तरह की विचारधाराओं से वो आहत थे और उसके बाद उनको लगा कि मुझे बौद्ध धर्म अपनाना है। अब यहाँ आपको ये देखना पड़ेगा कि यार जो है वो अगर कहा जाए, अगर उन्होंने सपोज़ मान के चलिए बौद्ध धर्म को अपना लिया तो बौद्ध धर्म यहाँ पर इन इन चारों ऑप्शंस में से बौद्ध धर्म, महानाम, आनंद, वर्धमान, सिद्धार्थ। अब हमारे दिमाग में तो ये मतलब इस इस क्लास में ऐसा कोई भी बच्चा नहीं होगा जिसने सिद्धार्थ नाम नहीं सुना। तो हम अंदाज से भी जो है वो अगर कहा जाए क्वेश्चन के आंसर तक जो है वो जा सकते हैं, अंदाज से भी। लेकिन बहुत शांत मन से उसको जो है वो अगर कहा जाए क्या करना पड़ेगा, अपने को सोचना पड़ेगा। अगर अपन ने शांत मन से नहीं सोचा, ये ऐसे क्वेश्चन है जैसे ये थर्टी एट नंबर का क्वेश्चन, आप सोचोगे किसी गाइड में लिखा हुआ मिल जाए, कोई टीचर पढ़ा दे, कोई नहीं पढ़ाएगा। ये भी मैं आपको बता दूँ, आप कभी जैसे अगर कहा जाए कि भाई सोच लो जैसे कि हम किसी गाइड में पढ़ लें, ठीक है, या किसी जो है वो अगर कहा जाए किसी किताब के अंदर पढ़ लें, या कोई टीचर पढ़ाए, वो नहीं पढ़ाए। यहाँ हमारा जो जैसे कहते हैं ना एक देसी भाषा में जो शब्द मैं बोल रहा हूँ वो है तुक्का, और थोड़ा स्टैंडर्ड भाषा में अगर कहा जाए तो वो है हमारा एक अप्रोच, ज्ञान, और अगर कहा जाए व्यवहारिक ज्ञान। इससे जो है अगर कहा जाए हम इस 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 तरह के क्वेश्चन तक जो है वो जा सकते हैं, या इस तरह के क्वेश्चंस के आंसर तक जो है वो पहुँच सकते हैं। हाँ, ऐसे क्वेश्चंस आते कहाँ से, ये भी कई बार बच्चों के दिमाग में आ जाता है कि सर ये इस तरह के जो है वो प्रश्न आते कहाँ से, तो अभी इसके लिए समय नहीं, अब इस पेपर के बाद ही कभी जो है वो हो सकता है। पर मैं बुनियादी रूप से बता दूँ कि ऐसे क्वेश्चंस पेपर के लिए आप गवर्नमेंट की वेबसाइट्स को फॉलो करो, पीआईबी को फॉलो करो, उसमें हमेशा इस तरह के आर्टिकल्स जो है वो आते रहते हैं। ओवरऑल यहाँ से अपन ये आगे पहुँच गए। और जो जैसे मार्च, अब ये तो सिंपल सा बन ही गया। तो यहाँ जैसे अब अपन अब कोई और क्वेश्चन सपोज मान, जैसे राज पीपला ले लिया, अब राज पीपला लिया, अपना दिमाग जो चल गया वहाँ पर राज पीपला, अगर थोड़ा हल्का फुल्का भी पता है तो ये मालूम है कि यार राज पीपला का संबंध सतपुड़ा से, ठीक है, मतलब हल्का फुल्का भी अगर किसी ने पढ़ रखा होगा तो उसको मालूम है सतपुड़ा से ही राजपीपला है। अभी इस बार भी MPPSC में जो क्वेश्चन आया वो राजपीपला हिल्स की ही जो है वो पहाड़ी के बारे में जो है वो प्रश्न जो है पूछा गया। तो ऐसे अगर हम थोड़ा थोड़ा तुक्का लगाएँ, जैसे सपोज मान के चलो मध्य प्रदेश में सर्दिक वर्षा वाला क्षेत्र अपने को नहीं मालूम, नहीं मालूम, दिमाग लगाया यार इंदौर मालवा में खूब वर्षा होती क्या, बघेलखंड में रीवा वाले बेल्ट में होती क्या, महादेव यानी जो पचमढ़ी है महादेव हिल वहाँ होती क्या, नर्मदा घाटी में होती तो लगा यार पचमढ़ी में अच्छी वर्षा होती, ठीक है, औसतन औसत वर्षा सबसे ज्यादा पचमढ़ी में ही होती है। तो आपने तुक्का लगा, हम तो कहते नहीं मालूम, तुक्का लगाया। तुक्का में भी आप ये तो समझ ही जाओगे यार मालवा तो इससे बाहर कर ही दिया, ठीक है, बघेलखंड कर दिया। अब ये वाले जो है वो इसमें से तो हो सकता है कि आप नर्मदा घाटी लगाओ, हो सकता है कि आप महादेव हिल लगाओ, तो आप फिफ्टी फिफ्टी परसेंट से आंसर तक जो है जा सकते। तो ये मेरा व्यक्तिगत मत है। चार बातें मैं जाते जाते आपको बोल रहा हूँ कि आपको कैसे जो है वो अगर कहा जाए टाइम मैनेजमेंट करना है, मतलब ये माइनस मार्किंग करना है। पहला कि केस नंबर वन, पेपर पत्र को खोलते से ही शुरू के पचास क्वेश्चन में पहले पहला पेपर पहले खत्म कर देना है ना, फिर दूसरे की ओर बढ़ना। ऐसा नहीं कि पहला और आधा बीच बीच में मतलब खिचड़ी मत बनाना, ठीक है, क्योंकि पहला पेपर ऐसा है जो टाइम कम टाइम कंज्यूमिंग है, तीस चालीस मिनट में आपको फ्री कर देगा, तो दूसरे में आपको खूब टाइम मिलेगा गोले भरने का, सोचने का। पहले में पता चले पहला भी आधा छोड़ के बैठ गए, दूसरा भी छोड़ गए, लास्ट मोमेंट पर खिचड़ी हो गई, पहला जो है वो दूसरे के पहले में गोला मार रहा है, एक सौ तिरयालीस को तिरयालीस लगा रहे हैं वहां पर कि वहां एक सौ तिरयालीस और डी और वहां तिरयालीस वाले में डी मार रहा है, वो नहीं करना। पहले को सेव करके एक तरफ कर दो, फिर दूसरे की ओर जो है मूव कर दो। अब पहला जो मैंने बताया कि सबसे पहले एक नंबर से पचास नंबर तो मैं पांच क्वेश्चन ही तुम्हारे सही हो, दस ही सही हो, बीस सही हो, पच्चीस सही हो, सबकी अपनी अपनी स्ट्रेंथ है। किसी के दस जाएंगे, किसी के बीस जाएंगे, किसी के पच्चीस जाएंगे, इससे ज्यादा किसी के नहीं जाएंगे। कोई सोचेगा मेरे चालीस ही एक, एक सेटिंग में सही होगा, बेबुनियादी बात, हम अपने आप को मूर्ख बना रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे। उनको करने के बाद फिर दूसरे नंबर पे जाएं फिफ्टी फिफ्टी, और तीसरे नंबर पे कहाँ जाएंगे, जहां पर हमारा अनुभव कह रहा है कि फिफ्टी फिफ्टी हो सकता है, और उनको छोड़ देना जहां कह रहा है कि कुछ नहीं है, तुक्का ही मानना, ठीक है। इस तरह से दोनों पेपर अगर आपने कर लिए तो मेरा पूरा विश्वास है कि आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा और आपको सफलता मिलेगी। और जहां आप मोहजाल में फंसे कि यार चलो अभी चार क्वेश्चन और बचे हैं, गोला मार दूं कुछ, हो सकता है कि जब रिजल्ट आए तो आपको लगे कि यार मैं चार नंबर से रह गया, या मैं दो नंबर से रह गया, या मेरे दो नंबर से मेरिट नहीं आई, और आपको दुख हो, तो वो दुख ना हो, इसीलिए अभी से इस बारे में सोचना जो है वो शुरू कर दीजिए। अभी समय है आपके पास आराम से, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से करिए, मेरा विश्वास तो यही है कि आपको सफलता मिलेगी निश्चित रूप से, कुछ अच्छा ही आपके साथ होगा। और आ, ये पेपर में कोई भी आंसर आप मत सोचिएगा, मैंने ये पेपर में कि जैसे आपको लगे कि ये सर ने इसका आंसर ये बोला, इसका मैंने एक भी आंसर जो है वो ये सोच के नहीं बोला कि इसके आंसर क्या, इसकी तो आंसर आपको अगर इस, इस पेपर के आंसर देखना, जैसे किसी को मन कर रहा है कि सर इसके आंसर्स बता दीजिए, कई बच्चे बोलते हैं ना सर इसी का आंसर बता दीजिए, कुछ मत करिए, मैं यही बता दे रहा हूँ। आप यहाँ जाइए, ठीक है, और टाइप कीजिए, मैं यहीं आपको कर्सर ही दिखा दे रहा हूँ करके, MPPSC और उसके आगे मॉडल कर दीजिए, तो ये मॉडल क्लिक करोगे, यहाँ से मॉडल आंसर की का लिंक खुलेगा, यहाँ पर ये कंप्यूटर प्रोग्रामर की है आंसर की ये डली हुई है, यहाँ से क्लिक करके आंसर देख लेना। मैंने एक भी आंसर इसलिए चाहता तो मैं इसके साथ साथ आंसर दिखाते हुए चलता, तो मेरा कोई ये ये डले हुए आंसर, मेरा कोई उद्देश्य नहीं था कि मैं आपको आंसर्स बताऊँ। मेरा उद्देश्य था कि आप, मैं आपके नजरिए से सोच के बैठा था कि मुझे ही नहीं मालूम कि अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी खेल मंत्रालय दे रहा है कि शिक्षा मंत्रालय दे रहा है कि जो है वो पर्यटन मंत्रालय दे रहा है, लेकिन मैं अंदाज क्या मार रहा हूँ उसके ऊपर सब कुछ टिका। तो ऐसा अब एक वीडियो और मुझे आपका बना के देना है यूनिट टेन का, कि जो पैसेज है उनको कैसे मैनेज करें। तो होगा तो देखिए आज रात को या कल सुबह तक आपको उपलब्ध करा दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद और खूब मेहनत करिए। अभी एक दो दिन है, अच्छे से शांत मन से रिवाइज कीजिए, कुछ नए की तरफ दौड़ मत लगाइएगा। ईश्वर चाहेगा तो आपको जो है वो सफलता निश्चित रूप से मिलेगी। धन्यवाद।